केंद्र सरकार जाहिर सी बात है कि एक बड़ी योजना के साथ एक बड़े विजन के साथ काम करती रही है आपको नहीं लगता कि प्रधान मंतरी के बड़े विजन में मजदूर कहीं न कहीं पीछे छूट गए हैं जिस कारण बहुत ज्यादा परेशानी और बधाली का सामना उनको करना पड़ रहा है और कोई बड़ी और मजबूत आवाज इन तमाम चीजों को देखने के बाद भी आगे नहीं आ रही है कि लीजिए यह है ब्लूप्रिंट मजदूरों को यहां से टेकाफ कराने का और उनको घर तक पहुँचाने का अगर यह सोचे कि मजदूर के प्रती केंद सरकार में या राजे सरकारों में सम्मेदन शीरता नहीं है तो मुझे लगता यह शायद कथन वास्तिविक्ता से परे है लेकिन इससे पहले मैं कुछ कहा हूँ मैं सिर्फ एक छीज चीज कहने चाहता हूं कि जो समस्या है उसका आकार उसका स्वरूप कित्नी बड़ी समस्या है उसके समधान इनके बारे में एक चमा चाता हूँ बीच में आपको रोक रहा हूँ लेकिन जो हालात हैं जो मंजर है जो बधाली है आप कोई सोचल मीडिया एकाउंट आपी स्क्रोल करके देख लिजिए किसी एक्स वाई जेड का फेस्बूक एकाउंट आपको चौथे के बाद पांचवा वीडियो रोने के लिए मजबूर कर देगा जिस तरीके से बधाल स्थिती में लोग हैं रास्ते चलते लोग मर जा रहे हैं छोटे बच्चे भूग प्यास से दम तोड़ दे रहे हैं कहीं भी अपनी गाड़ी रोक के खड़ा हो जाईए मजदूर दोड़ पड़ रहे हैं कि शायद ये साहब जो गाड़ी रोक के खड़े हुए हैं कुछ न कुछ भोजन देंगे हमें क्या इस तरह के हिंदुस्तान की कलपना हम लोग कर रहे हैं क्या इस तरह की आप निरवर्ता को हम लोग प्राप्त करना चाह रहे हैं उपेंजी जी उपेंजी मैं सिफ एक निवेंदन आप से करना चाहते हम जी बताए प्लीज देखे किसी एक राज्य का विशे होता तो शायद यह होता कि भही कई इच्छा शक्ती जो है उसकी कमी है यह प्रशासनेक निपुंटा की कमी है जिस मनजर की और जिस समस्या की आप जिक्र कर रहे हैं वो देश भर की समस्या है चोकि जितने हैं और जितने लोग आज वापिस अपने अपने घरों में आना चाहते हैं उनकी संख्या की तादाद बहुत बढ़ी है यह समस्या छोटी नहीं है अगर भाजपा शासित प्रदेशों में यह हो रहा होता है तो मैं समस्या कि चलो हमारे प्रशासनेक शम्ताएं जो हैं इसका विश्लेशन करते समय हम आपके उपर आरोप नहीं लगा रहा है सुधानसू जी यह मत सोचिए कि हम सिर्फ आपके उपर आरोप लगा रहे हैं देखिए मैं भारती जनता पार्टी या केंदर सरकार को इसके लिए दोसी सीधे नहीं मान रहा हूं लेकिन एक बात बता चाहूंगा बीच में रोक के कि हमारी हमारे देश का जो ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम है प्रति दिन नौ करोण से ज़्यादा लोगों को ट्रांस्पोर्ट करने की छमता रखता है अगर बसों का बसों की सारी फ्लीट जोड दिया जाए और सारी ट्रेनों की छमता जोड अब माल लीजिए 9 करोण लोगों को एक साथ संपूर्ण लागडाउन चल रहा है एक करोण लोग ही पकड़ लीजिए अगर एक सिस्टम तयार किया जाता एक मास्टर प्लाइन तयार किया जाता मज़दूरों को एक जगह से दूसरे जगह पहुचाने के लिए वन टेंथ अरेज्मेंट पर भी अगर दस दिन या पांच दिन ये बैवस्ता चलाई जाती तो मुझे लगता है कि जो आठ करोण प्रवासी मजदूरों का जो डेटा निकल के आ रहा है उनको उनके घरों तक पहुचाया जा सकता था और अभी भी बहुत देर नहीं हुई है आनन्द बिहार बस अड़े पर जो देखने को मिला रेलवे स्टेशन पर जो देखने को मिला तब भी सरकार ने अगर इसकी गंभीरता को समझ लिया होता तो जाहिर सी बात है कि केंद्र समेत तमाम राजस सरकारों को ये शर्मिंदगी नहीं उठानी पड़ती क्योंकि इसम इसमें ही जो जो लोग अपने घरों से जाना चाहते हैं उनकी एक रेजिस्ट्रेशन का विवस्था करी गई उसमें अधिक्तम वो लोग रेजिस्टर हुए जोगा इन्होंने रैंबरे सेरे बना रखे हैं वहाँ पे जो लोग रह रहे थे उनकी विवस्था हुई जो शमिक फैक्ट्रियों में या कहीं रह रहे थे उन्होंने रेजिस्टेशन नहीं करवाई इसमें बहुत समस्याइं चीज़ है इसमें इतनी सिंपल्टन सिस्टम फेलियर नहीं है अब जिस समय कोशिश करी गई कि भाई ये बाकियों को ली करवाये जाए रेजिस्टर तो उसमें पता लगा कोई फावर्डी नहीं आ रहा है कि रेजिस्टर करवाने में क्यों क्योंकि एक उनके अंदर ये बैकरेट कर दिया गया कि यहां से जो जना जैसे बिहार में अगर जा रहा है तो जहां भी वो जाएगा उसके बाद उसको रोक के 14 दिन के लिए कॉरिंटीन कर दिया जाएगा मैं आपको व्यक्तिकत जानकारी के हिसाब से बोल रहा हूँ मैंने बहुत कोशिश करी कि व्यवस्था जब हो रही है तो उसमें चले जाओ नहीं जाओ वहां तो हम तो 14 दिन के लिए हमें बंद कर दिया जाएगा तो लोग अलग अलग तरी कैसे तो इस पर कई कई समझ जाए है और देखिए पूरी